हाई गाइस पिंपल इतनी बड़ी समस्य हो चुकिये ना यंग बॉई और गल्स के लिए को कंटा चुके हैं बड़े बड़े बॉइल्स और पिंपल्स थे क्योंकि अभी वह फास्फुड खाते हैं बाहर का खाते हैं और जो नहीं चेहें वह खाते हैं तो ऐसा टाइम क्या कर तो एक चोटा से उपाई है उसके बाद भी में दो तिन टिक्स दे रही हूं लेकिन एक उपाई यह है कि देखें मुल्तानी मट्टी यह है बेसन और चावल का आटा चावल का आटा है ना वाइटनिंग आईगी जो बेसन है वह क्लीनिंग करेगी मुल्तानी मट्टी अंदर थंडग लेके आएगी और दूद डारेक्ट डालते है ना तो चिकट होता है मतलब इट इस ऑईली होता है लेकिन मैंने किया किया है मिल्क का पाउडर डाला है अभी हम इस तीनों को मिक्स कर लेंगे मिक्स करने के बाद हमारा पाउडर कुछ ऐसा ह देखिए मैंने इस सब चीजों को मिक्स कर लिया है मिक्स करके आपका पाउडर इस तरीके का हो जाएगा अब हम क्या करेंगे देखिए मैंने एक स्पून भी रखा है छोटा वाला जिससे आपका वेजरमेंट ज्यादा नो हो देखो इतना स्पून ही लेना है उसमें हमें तरह ढ़न आपकी लाला है हमें इस मिक्स्टर को बहुत गाडा कि रखना है गाडा रखने से किया होगा बह। चिप्का हो जाएगा पतला रखेili और पतला रखे ली के ही ऊसा पतला रखे थे तीज भी अबिशने मधेम पवटर है एक्स्टा मिल आपको जरूद से यह भी या कुछ भी होगा ना वो स्लोली विदिन वीक इस लोडाउन हो जाएंगे अज जैसे ही आपको यह मिले प्लीज आप कमेंट करना कि यह नुसका हमें बहुत काम और अनधर गाइस देखिए मैं यह प्लीसरें यूज कर रही हूं लिके आयों उससे पहले गाइस आपको आपक कोई भी मार्केट की केमिकल वाधी आइटम्स यूज नहीं करनी हैं फेस पे क्यूंकि फेस के लिए अच्छी नहीं होती जो फेस क्लीनर आते हैं वहीं सवसाते हैं आप एवोड़ कीजिए आप नैश्रल चीजों पे जाईए घर की चीजों से आपको घर में सब कुछ मिल अब यह ग्लीसरीन एक है मार्केट से लेके आईए इसको आप लाइट अपलाए कीजिए दिन में एक बार जब बहुत सारे पिंपल हो तब और उसको दस मिर्ट रखने के आवाल उसको वाश कर जीजिए तो इससे भी आपको बहुत बड़े-बड़े बॉल्स हो जाए हो सके तो फास्फूड खुड़ा कम कीजिए यह बहुत बड़ा एक है जो आपको कम करना चीए फास्फूड फास्फूड जाला खाने से भी आपको पिंपल्स हो सकते हैं और फैट फैट भी बड़ेगा बॉड़ी का ओके गाइस तो हम अगर आपको मेरे यह सिंपल से लेके आऊंगी आपके लिए जो आपके हैर स्कीन बॉड़ी सबके लिए काम आएगी तो गाइस प्लीज यू लाइक माइडियास प्लीज लाइक शेल और सब्सक्राइब किजिए एंजॉइ कि अएपके टाइ चे टॉड़ी वार आपके लिए बॉड़ी तो हम अगर आपके लिए एंज।